दोस्तों मेरे पास एक Motorola का डिवाइस आया हुआ है, जैसा कि वीडियो में आप देख पा रहे होंगे। तो इसमें फ़िलहाल frp में मेरे पास आया हुआ है। तो सबसे पहले इसका जो मॉडल है वो जान लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं XT1624। तो दरअसल दोस्तों इसमें अगर frp लगा हुआ है और आप इसे बाईपास करने का सोच रहे हैं तो सोचना बंद कर दीजिए। क्यों मैं इसे ऐसा बता रहा हूँ दोस्तों, पता है आप लोगों को, क्योंकि जब मैं इसे बाईपास कर रहा हूँ यानी विदाउट पीसी से मैं बाईपास कर रहा हूँ, मैं सेटिंग में भी डूब जा रहा हूँ कंप्लीट। मैं एकदम जो भी इसका बाईपास करने का फुल प्रोसेस है वो मैं जब कंप्लीट कर ले रहा हूँ तो ये क्या हो रहा है दोस्तों कि उसके बाद डायरेक्टली ये जो डिवाइस है वो रिबूट हो जा रहा है। तो अगर रिबूट हो जाता है तो डायरेक्टली आपको जिस जगह पे लॉ frp में अटका हुआ है वहाँ पर लाकर आपको छोड़ देगा ये। तो यानी कुल मिला के कहना ये है कि आप इसे बाईपास नहीं कर सकते हैं। अगर आपका हो गया है या हो जा रहा है तो मुझे पता नहीं, लेकिन जो मैंने ट्राई किया इस डिवाइस में वो मैं आपको अपनी जो दिल की बात है वो ज़ाहिर कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा मकसद ये नहीं है दोस्तों वीडियो को बड़ा करना और आप लोगों को गलत इन्फॉर्मेशन देना। मेरा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि आप लोगों को अगर आप किसी भी डिवाइस को लेके, चाहे वो frp हो या पैटर्न हो, पैटर्न लॉक हो, तो उसमें अटके हुए हैं तो उसे मैं सॉल्व कर पाऊँ कुछ हद तक अपने वीडियो के माध्यम से। मेरा सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है वीडियो बनाने का। तो आप देख सकते हैं कि ये जो डिवाइस है दोस्तों, इसे आपको इस मोड में लाना होगा। तो इसमें लाने के लिए आपको क्या करना होगा, वॉल्यूम अप डाउन पावर तीनों को एक साथ प्रेस करना, उसके बाद यूएसबी इंसर्ट कर देना है, यानी पीसी से अटैच कर देना है। आपको समझ में आ गया हो कैसे कनेक्ट करना है। और उसके बाद आपको जाहिर सी बात है आपके पीसी में हो सकता है ड्राइवर ना हो, क्योंकि Motorola का आज के डेट में डिवाइस भी बहुत कम, अगर आप एक टेक्नीशियन होंगे तो आपके पास आता भी बहुत कम होगा। तो इसके लिए ये जो डिवाइस है दोस्तों, देखिए यहाँ पर Motorola डिवाइस मैनेजर 2.5.4 जो वर्ज़न है इसे आप इंस्टॉल कीजिएगा। मैं इसलिए ये वर्ज़न भी आपको बता रहा हूँ क्योंकि मेरा विंडो 10 है और विंडो 7 भी मैं यूज़ कर रहा हूँ, यानी विंडो 10 और विंडो 7 यूज़ कर रहा हूँ। इसमें परफेक्ट काम कर रहा है ये वर्ज़न। पता नहीं आगे वर्ज़न का मैंने चेक नहीं किया, लेकिन ये जो वर्ज़न है ये परफेक्ट काम कर रहा है, यानी 2.5.4 जो वर्ज़न है परफेक्ट काम कर रहा है, ठीक है। तो आप इसी वर्ज़न को यूज़ करें तो बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये मेरा टेस्टेड है, ये वर्जन टेस्टेड है, ठीक है। तो आपने यहाँ पर पीसी से अटैच रखना है, ड्राइवर को इंस्टॉल कर देना है। उसके बाद मैं जो आज इसे अनलॉक करूँगा, यानी इसका जो frp निकालूंगा दोस्तों, वो UMT के सेटअप से निकालूंगा, ठीक है। यानी UMT का जो GSM जो टूल है दोस्तों, मैं इससे अनलॉक करूँगा। तो यहाँ पर आपको Motorola QC में आना है और यहाँ पर न्यू frp जो लिखा हुआ है सिंपली इसमें आपको क्लिक कर देना है। ये आपको अगर आ, UMT use करते होंगे तो ये तो पता ही होगा। अगर जिन भाइयों को नहीं पता है उनके लिए मैं बता दिया हूँ कि आपको मेट्रोला क्यूसी में आना, उसके बाद न्यू एफआरपी और सिंपली यहाँ पर ये जो बताया गया वेट करने के लिए, तो आपको कब तक वेट करना है पता है दोस्तों, जब तक आपका डायग्नोस्टिक जो पोर्ट होता है वो एनेबल ना हो जाए आपका डिवाइस में, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा डिवाइस है रिबूट हो रहा है, रिबूट होने का थोड़ा सा यहाँ पर आपको वेट करना है जब तक आपका डायग्नोस्टिक जो पोर्ट है वो एनेबल ना हो जाए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं अभी यहाँ पर आपको कोई भी छेड़छाड़ नहीं करना है। और हाँ दोस्तों, आ, अपना जो चार्जिंग जैक है उसे चेक कर लीजिएगा, ऐसा ना हो कि जैक में कुछ इशू हो। मेरे इस डिवाइस में ऐसा हो रहा था क्योंकि मैं इसे इसलिए Bypass कर रहा था दोस्तों कि मैं मेरे पास जब आया था कस्टमर लेकर तो मैं इसे Bypass करने का कोशिश कर रहा था, लेकिन जब ये Bypass नहीं हुआ, मतलब बहुत सर में दर्द ये देगा, आपको Bypass नहीं होगा। क्योंकि दोस्तों जब मैं आप फाइनल एकदम कंप्लीट कीजिएगा, मैं मैंने सोच रहा था कि इसमें Bypass करके ही आप एक वीडियो ज़रूर आपके लिए बनाऊंगा, लेकिन मैंने बहुत ट्राई किया दोस्तों। जब ये क्या हो रहा है कि जब इसका जो फाइनल मैं स्टेप पे पहुंच जा रहा हूँ उस जगह पर ये जाकर डिवाइस रिबूट हो जा रहा है। अगर रिबूट हो जाता है तो फिर मैं इसे कैसे Bypass करूँ, ये फंडा है। तो इसी के लिए दोस्तों मैं इसे पीसी से कर रहा हूँ। अब जब मैं पीसी पे गया इसे पीसी से करने के लिए, तो इसका जो जैक है इस जैक में इशू था, यानी, यानी इसका जो चार्जिंग जैक है इसमें प्रॉब्लम था। तो जाहिर सी बात है इसे रिपेयर करना होगा, तो मैंने उसे रिपेयर किया। रिपेयर करने के बाद ड्राइवर वगैरह इंस्टॉल किया। अब ये देख सकते हैं कि देखिए यहाँ पर ये कह भी रहा है, ठीक है, कि आपके स्क्रीन में शो करेगा, डायग्नोस्टिक जो पोर्ट है वो शो करेगा, उससे आपको क्लिक करके ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद ही आपका जो डिवाइस है उसका एफआरपी निकलेगा, ये कह रहा है, ठीक है। सेम आपको ऐसा ही करना है। तो फ़िलहाल देखते हैं कि इसका एफआरपी निकलता क्यों नहीं निकलेगा, हंड्रेड परसेंट निकलेगा। फिर भी मैं आपको यहाँ पर कह दे रहा हूँ कि जो भी मैंने जो तरीका था इसे निकालने का, एफआरपी को निकालने का, वो मैंने आपको इस वीडियो में कह दिया, ठीक है दोस्तों। अगर आपको थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगे और मेरी वॉइस में कहीं सच्चाई आपको लगे तो हमारे चैनल को Support Subscribe ज़रूर करिए दोस्तों, क्योंकि RoSe Tech पे सिर्फ और सिर्फ टेस्टेड वीडियो ही अपलोड होता है। ये नहीं है कि दोस्तों मैं फॉल्स वीडियो अपलोड करता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप आपको RoSe Tech पे बिलीव होगा तो ज़रूर हमारे चैनल को Support और Subscribe करें। तो शायद यहाँ पर हो सकता है मेरा जैक यहाँ पर कुछ इशू कर रहा है, जो मेरा डाटा केबल है इसमें शायद हो सकता है प्रॉब्लम, क्योंकि मैंने इसका जो चार्जिंग जैक बनाया था वो हंड्रेड परसेंट राइट है, क्योंकि मैंने इसे चेक कर लिया हूँ। उसके बाद जो अपना काम कर रहा हूँ, तो हो सकता है डाटा केबल में प्रॉब्लम हो, क्योंकि वो डाटा केबल बहुत ही ओल्ड है। तो जो तरीका मैंने आपको इस वीडियो में कहा उसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा, उसी हिसाब से आप कर सकते हैं। यानी ड्राइवर सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंट मुद्दा है दोस्तों वो ड्राइवर है। ड्राइवर को आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा, जो आ, उसका लिंक आपको मैं दे दूंगा, ठीक है। आप उससे उसका टेंशन मत लीजिएगा कि आपको आ, जो भी मैंने यूज़ किया, क्योंकि ये मेरा टेस्टेड है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि विंडो सेवन में भी मैं यूज़ कर रहा हूँ और विंडो टेन में भी ये परफेक्ट काम कर रहा है। ये जो ड्राइवर है मेट्रोला का, ठीक है, यानी डिवाइस मैनेजर जो ड्राइवर है।
तो आप देख सकते हैं कि मेरा डिवाइस यहाँ पर एफआरपी जो है वो निकल चुका है और यहाँ पर रिबूट हुआ, ठीक है। अब जाकर ये हुआ है क्योंकि इसका शायद डायग्नोस्टिक का कुछ इशू कर रहा था, जो पोर्ट है वो शायद एनेबल नहीं हो रहा था। तो कभी-कभी ऐसा होता है, शायद वो आ, पिन में तो मुझे नहीं लगता इशू हो, हो सकता है डाटा केबल में प्रॉब्लम हो, या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका जो पीसी है उसमें ही कुछ प्रॉब्लम होने से ऐसा होता है। बहुत सारा वजह है दोस्तों, क्या हम लोग तो इसके अंदर में तो जा नहीं सकते हैं, ना ही डिवाइस के अंदर में, ना ही फिर पीसी के अंदर में, लेकिन कभी-कभी वेट करना पड़ता है, थोड़ा एक दो बार मेहनत भी करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका एफआरपी, मुझे लगता नहीं है दोस्तों कि इतना भी इजी है। ये देखने में आपको लग रहा है कि बहुत ही, मतलब मैंने यहाँ पर छोटा सा वीडियो बना के छोड़ दिया, अपलोड कर दिया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, बहुत ही बड़ा सर का दर्द है ये डिवाइस का एफआरपी। अगर आपके पास आया हो, आया होगा, आपने झेला होगा तो आपको समझ में आया होगा, ठीक है। ये जो पोर्ट है देखिए यहाँ पर एनेबल भी हो चुका है। ये ये पहले ही जब एनेबल कीजिएगा उसके बाद ही वहाँ पर ओके का ऑप्शन होगा, आपका डिवाइस का जो एफआरपी है वो निकलेगा, ठीक है, यानी डायग्नोस्टिक निकलना ही चाहिए। तो फ़िलहाल इसका जो एफआरपी है वो कंप्लीट Bypass हो चुका है और आपको जो ड्राइवर का जो लिंक है वो मिल जाएगा। फिर भी कोई क्वेश्चन, कोई भी प्रॉब्लम लगता है तो बेफिक्र होकर कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं क्या नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.